नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज बनाएँगे कच्चा टमाटर का मतलब हरा वाला टमाटर का एक चटपटा सा सब्जी जो खाने में बहुत टेस्टी बनता है और बनाना भी एकदम इजी है। तो पूरा रेसिपी को लास्ट तक देखिए, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। तो रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं हरा वाला जो टमाटर है वो ले लिया हूँ। इधर मैंने 400 ग्राम के करीब हरा वाला टमाटर ले लिया, उसको पहले पानी से धो के साफ करके रखी हूँ। उसके बाद इस टमाटर को एकदम चार टुकड़ा में काट लिया हूँ। ऐसा लंबा लंबा टाइप भी काटी हूँ। इसमें देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। और इसी के अंदर दे देंगे कुछ मसाला। दे दिया one teaspoon Kashmiri red chilli powder. तो आप लोग जैसे तीखा पसंद करते हो उसी हिसाब से दे दीजिए। उसके बाद दे देंगे आधा टीस्पून के करीब रोस्टेड धनिया, जीरा और सूखा लाल मिर्च का पाउडर। ये बहुत ही टेस्टी होता है ये मसाला देने से। और ये मसाला देने के बाद इसको 15 मिनट्स के लिए मसाला लगा के रख देंगे। दूसरे तरफ और एक मसाला बना लेंगे। मैं एक मिक्सी का जार ले लिया हूँ, उसके अंदर दे दिया काला वाला जो सरसों होता है वो सरसों 4 टीस्पून के करीब इसके अंदर डाल के सूखा ही पहले पीस लेंगे। तो देखिए मेरा पीस के रेडी हो चुका है। उसके बाद इसके अंदर दे देंगे दो हरा मिर्च। तो आप लोग जैसे तीखा पसंद करते हो उसी हिसाब से हरा मिर्च दे दीजिए। इसके अंदर दे देंगे क्वार्टर टीस्पून के करीब नमक और थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। नमक देने के ये सरसों पीसने से क्या होता है, कभी-कभी सरसों पीसने के बाद थोड़ा कड़वापन रह जाता है, मगर ये नमक दे के पीसने से कड़वापन एकदम दूर हो जाता है। तो देखिए मसाला मेरा रेडी हो चुका है। और इधर मैंने गैस ओवन में एक नॉन स्टिक का पैन बिठा दिया। इसके अंदर दे दिया 4 टेबल स्पून के करीब mustard oil. ये जो रेसिपी बनेगा mustard oil में बनेगा। दे दिया क्वार्टर टीस्पून सौंफ, क्वार्टर टीस्पून मेथी दाना और क्वार्टर टीस्पून दे दिया इसके अंदर Kalonji. तो इस गरम तेल के अंदर इस मसालों को 2 से 3 मिनट रख के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसमें क्या होगा, मसाला का जो फ्लेवर है वो तेल में आ जाएगा। और ये जो मसाला वाला टमाटर को मैंने 15 मिनट्स पहले रख दिया था, तो उसको अभी इस गरम तेल के अंदर देखिए अच्छे से इसको लो टू मीडियम फ्लेम में चला लेना है। मतलब इसको एकदम फ्राई नहीं करना है, एकदम अच्छे से इसको गलने तक थोड़ा वेट करना है। तो धीरे धीरे देखिएगा टमाटर का कलर जो है वो एकदम चेंज होता जाएगा और इसको बनाने में 10 से 12 मिनट तक टाइम लगेगा। तो मैं पहले देखिए 5 मिनट के बाद इसको थोड़ा ढक दिया था। ढकने के बाद फिर से इसको चला रही हूँ और पहले से टमाटर का कलर जो है वो एकदम चेंज हो रहा है और थोड़ा-थोड़ा नरम भी हो रहा है। तो इसी टाइम पे दे देंगे कुछ मसाला। दे दिया आधा टीस्पून हल्दी पाउडर इसके अंदर डाल दिया। स्वाद के हिसाब से दे दिया 1 टीस्पून नमक। तो आप लोग जैसा नमक पसंद करते दे दीजिए। और इन दो मसालों दे के अच्छे से इस टमाटर को अच्छे से मिक्स्ड कर लेंगे। तो देखिए मसाला का कलर धीरे-धीरे चेंज हो रहा है। और ये जो सरसों का पेस्ट मैंने बना के रखी थी उसी टाइम पे इस सरसों का पेस्ट दे दिया। और बर्तन में थोड़ा बहुत जो मसाला बच गया था उसके अंदर भी थोड़ा बहुत पानी ऐड करके इस सब्जी के अंदर डाल के इसको एकदम लो टू मीडियम फ्लेम में 15 मिनट्स तक इसको पकाना है। तो इसको पहले से एकदम ढक के पका सकते हैं या आप लोग नहीं ढक के भी पका सकते हैं। तो देखिए एकदम धीमे आंच में पकाने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और ग्रेवी देखिए इतना सा है, आप लोग जैसा ग्रेवी पसंद करते हैं उसी हिसाब से ग्रेवी रख दीजिए और इसके अंदर हरा मिर्च ज़रूर दीजिए। तो मैं दो हरा मिर्च को चार टुकड़ा में काट के इसके अंदर दे दिया हूँ। इसके अंदर हरा मिर्च देने से बहुत ही ज़्यादा टेस्ट होता है। और इसको देखिए लास्ट में देंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता। धनिया पत्ता का फ्लेवर इस सब्जी में बहुत ही बढ़िया आता है। इस रेसिपी में ज़्यादा मसाला नहीं लगता है, मगर इस कम मसाले में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनके रेडी हो जाता है। तो इसको आप लोग रोटी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं, चावल के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों, घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर रेसिपी को अच्छा लगता है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत बहुत शेयर कर दीजिए। फिर मिलेंगे एक नया रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।